हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं इंदर जीत सिंग मालविये सुमेरपूर पहुंचे जहां पूर्वर प्रधान व जिला परिशर सदस से छगन सौलंकी के नेतरतु में कॉंग्रेस जनों ने मंत्री मालविये का माला साफा पहना कर बहुमान किया इसके बाद मारवार जंक्षन विधायक खुशवीर सिंग, सिरोही विधायक संयम लोडा जिला परिशर सदस से अरिशंकर मेवारा समेट कॉंग्रेस जनों के साथ मालविये जवाई बान पहुंचे जहां मंत्री ने जवाई के फाटकों की टेस्टिंग की मंत्री ने जैसे ही स्काडा सिस्टम से दो नंबर का गेट खोला तो कोटा माही समेट अन्ने बड़े बांदों पर अलर्ट मेसेज पहुंच गया विभाग के चीफ इंजिनियर अमर सिंग ने जलसंसादन मंत्री मालविये ने बान के गेट पर लगे स्काडा सिस्टम के बारे में जानकारी दी मालविया ने एकसी एन मदन सिंग जेतावत वर डेम इन चार्च गनपद्देफासी से बान के बारे में जानकारी दी उन्होंने मंत्री को बताया कि वर्तमान में बान का गेज 69.55 फीट है इसमें कुल 6883.52 FCFT पानी जमा है बान के गेट खुलने के बारे में बताया वर्तमान में इंफलो कम है सिर्फ सही सही पानी आ रहा है कमांड एरिया में अच्छी बारिश होती है तो ही गेट खोले जा सकते हैं इसके बाद मंत्री मालविये जोयला पर निर्माना धीन पिक अप वियर का निरिक्शन करने पहुंचे जहां पालडी जोल ग्राम पंचायत में सरपंच महिंद सिंग मेवारा के सानिदे में ग्राम वासियों ने मंत्री मालविये का माला साफा पहना कर सम्मान किया मंत्री मालवी ने सूकडी नदी पर करीब 15 करोड रुपे से अधिक की राशी से बनाय जा रहे जोयला पिक अप वियर का विधायक संयम लोड़ा के साथ निरिशन किया इस दोरान मंत्री ने विभाग के अधिकारियों से पिक अप वियर के निर्मान से संबंदित जानकारी ली तथा इसे शिग्र पूर्ण करने के निर्देश दिये जागरुक टीवी के लिए सुमेरपूर से शंबुलाल परमार की रिपोर्ट